मत प्रदेश कॉंग्रेस सरकार के अपने ही चुनावी वादे अब गले की फांस बन चुके हैं जगा जगा प्रतेक संग्ठान प्रदेश सरकार के खिलाप उतरने लगे हैं और चुनाव में की हुए बादे पूरी करने की मांग को लेकर अड़ने लगे हैं इसके साथ प्रदेश सरकारी खिलाप और गुरान दोलन करने की चेताबनी भी देने लगे हैं ऐसे ही तीन मसले आसोगुनर में सामने आये हैं आस्वामबार को अलग-अलग संविधा कर्मियों ने मुखमंत्री के नाम डिप्टी कलेक्टर को गयापन सोब कर कांगरिस पार्टी ने जो चुनाओ में संविधा कर्मियों को इस्थाई करने का बादा किया था वो पूरा करने की मांग की है और जातर संविधा कर्मिया प्रदेश कांगरिस की बादा खिलापी को लेकर रोज उप्यक्त कर रहे हैं और ब्रोध प्रदासन कर रहे हैं सुमबार को कलेक्टेट में पंचास सहाइक सचे वहाँ साउसा कार करता ये मुखमंत्री के नाम डिप्टी कलेक्टर को ग्यापन सौप कर चुनाओ मैं किया गया बादा सभी संबिदा कर्मियों को इस्थाई करने को लेकर गयापन दिया है साथ में सभी संबिदा कर्मियों ने सरकार को चेताबनी भी दी है कि ये मांगा जल्दी नहीं की जाती तो सरकार की बादा खिलापी को लेकर उग रांदोलन करेंगे भारती किसान संग के बेनरतले आजा सुकनर में स्यक्णों किसानों रेली निकालकर अपनी जायजमाउं को लेकर मुखमंत्री के नाम डिप्टी कलेक्टर गुग यापन सौपा है किसान संग ने अस्पताल चौरह से बेल गाली पर बैट कर रेली निकाली साथी प्रदेश सरकार के खिलाप नारी लगाती हुए कलेक्टेट का घेराओ कर डिप्टी कलेक्टर देविन प्रताप सींग को मुखमंत्री के नाम ग्यापन सुपा है किसान संग ने मांग किया कि पहले तो सरकार चुनाव में किये गा है बादे पूरे करे और करज माफी कर रिण माफी के प्रिमारपत बित्रत करे किसानों का विजली बिल माफ एवं फसलों के उचदाम मिलने जैसी मांगें प्रदेश सरकार के समख किसान संग ने रखी है सात ही सरकार द्वारा मांगें ना मानी जाने पर उगर अंदोलन करने की चितामनी भी दिया हलाकि विसाल रेली और ग्यापन से पहले किसान तीन दिवसी दहने पर जायज मागों को लेकर बैठे थे जहां दूसरे दिनला इवार को किसान संगी के पददिकारियों ने मुंदन करवा कर अपनी बरसों परानी मूछे भी कटवाई थी और सरकार के खिलाप जबर जस्ता आ अरज भी करवाई थी जिसके बाद पुलिस ने करवाई करते हुए गरामियों पर सरकारी कारे में बादा पहुंचाने और बिना कारण एक आरक्षक को पीटने पर पुलिस ने अफ़ायर दर्ज कर आरक्षक की पिटाई करने बाले कुछ लोगों को अपनी हरासत में लेकर जिल भेज दिया था और कुछ अग्यात लोगों की तलास कर ही रही थी तभी आज भारती जनता इवामोर्चा वें कुछ समाजों के लोगों ने कलेक्टेट पहुंचकर पुलिस प्रसासन मुर्दाबाद वें पुलिस अधिक चक के खिलाप नारी लगाते हुए पुलिस की कारे प्रिणाली को लेकर प्रस्विचन लगाए हैं विवामोर्चा ने योगत आरक्षक बाजित बेग पर रसुगदारी दालागिरी करने के आरोप लगाते हुए कहाय कि पहले भी आरकषक बाजित बेग की कई सिकायत हो चुकी है यहां तक कि स्थानी सांसद भी बाजित बाजित बेग की सिकायद कर चुके हैं और सांसत की सिकायद के बाद बाजित बेग को थाना कचनार से हटा कर कहीं ओर कर दिया था लेकिन आरक्षक के रसूप के चलते पुना कचनार अपना टांसफर करवा लिया गया और गाउबालों के साथ फिर से आरक्षक दादागिरी कर लेकिन एक दिन बाद ग्रामीलों ने आरक्षक को गाउं में संदिक अबस्ता में पकड़ा तो आरक्षक गाउंबालों के साथ मारपीट करने लगा जिसके बाद गाउंबालों ने जबाब देती हुए आरक्षक के साथ मारपीट कर दी आरक्षक ने अपनी बीडे बनवा कर बाइरल भीकर बादी जिससे वो बच सके और पुलिस ने निर्दोस कमाबालों को जोईल भेज दिया इवामोर्चा ने कलेक्टर के नाम गयापन सौपकर कहा है कि जिले की कानुन व्यास्ता पर ध्यान देकर नयाय किया जाए अनथा की इस्तिती में युवामोर्चा उग्र आंदौलन करने के लिए बाद रहेगा आज भारती जनते युवामोर्चा के दोरा एवं सरब्रामन समाज के साथ ही कई संगेटनों के दोरा हम सब मिलकर के पिष्छे दौनों जो कशनार में घटना हुई उस घटना में आरक्षक बा जिद Bic के दोरा घराम्यों के साथ लगातर गलत बरताप किया जा रहा था कुछ ग्रामिनों को गाली गिलोच की गई एवं आरक शक बागर जिद बेग पिछले 6 सालों से कचनार ताने में पदस्त है जो की गेर कानुनी गद्वदियों में वह संलिपत था इसका ग्रामिनों ने ग्रोध किया और कई बार पुलिस अदिक शक महाँदेश से सिकात की और मैं फिर से 5-10 दिन बाद फिर से पोश्टिंग करा ली खशनार थाने में मैं पूछना चाहता हूं पुलिस अदिक शक महाँदेशी से कि ऐसी क्या बजय थी कि आरक शक बाजित बेच को पुना वहां पर पदस्त किया जब उसकी लगतार सिकायत ग्रामिनों के दौरा मिल र मार्वीट करी यह लोवर और टी-शट में थे सिविल ड्रेस में थे इनको जाने की आवश्यक्ता थी इसका बिरोत करते हुए गाउं के लोगों ने इनके साथ मार्वीट की तो पुलिस द्वारा बरबरता पूर्ण वक्त गाउं के साथ मार्वीट की गई एवं बहां पर पूट और डकेती जैसी कंबीर धारां की मुकदमा कायम कर दिया गया मैं पूछला चाहता हूं पुलिस अदिक्षर महादया जी से क्या पुलिस के लिए कानूं समान नहीं है क्या कोई आदमी दिन धारे पूरे गाउं के बीच में बगर किसी हत्यार को लेकर के लूट कर सक करेंगे पूरा जंता में अक्रोस है और बारति इंद्वा मुर्चा पूरी दागस्थ से इसका वर्योद करेंगी अगर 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 आदेगे